Hello friends, welcome my YouTube channel hema ke vrat katha upay channel में स्वागत है आप सभी का। कैसे हो फ्रेंड आप सभी, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा, जय भोलेनाथ कुछ भी आप लिख सकते हैं। तो आज मैं आपको गर्भ में जब लड़का रहता है उसकी तीन निशानियां बताऊंगी, जिससे आप आसानी से पता कर सकते हैं कि आपके घर में पलने वाला शिशु लड़का है या लड़की। अक्सर गर्भवती महिला बहुत ही इच्छुक रहती हैं जानने की, जिनके पहले से दो कन्या हैं, तीन कन्या हैं, उनको जिज्ञासा रहती है कि हमारे घर में पलने वाला शिशु लड़का है या लड़की। और जिनके पहले से ही लड़का है तो उनकी लड़की के लिए जिज्ञासा रहती है। इस प्रकार से तीन निशानियां आपको बताऊंगी। वैसे तो लड़का और लड़की दोनों ही समान होते हैं, कोई उनमें भेदभाव नहीं करना चाहिए। फिर भी जिन बहनों के भाई नहीं होता उनको भाई की इच्छा रहती है और जिनके भाई रहता है उनके बहन की इच्छा होती है। दोस्तों, इसकी जानकारी देने से पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। गर्भवती स्त्री कैसे पता कर सकती है कि उसके पेट में पलने वाला बच्चा, जो पेट में बच्चा पल रहा है वह लड़का है या लड़की? तीन अंगों में दर्द रहता है, हमेशा दर्द बना रहता है। और ये हमारे जो बुजुर्ग होते हैं वह भी इन चीज़ों को बताते हैं। जब उनको बताते हैं कि हमारे यहाँ दर्द है तो वह इन चीज़ों को अनुभव करके बताते हैं कि ये दर्द लड़का का होता है। और मेरा खुद का भी ये अनुभव है, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, तो, तो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये आपको जानकारी दे रही हूँ। दोस्तों, जब पेट में बच्चा रहता है वैसे तो बहुत सारे जो चेंजेस होते हैं गर्भवती स्त्री के अलग-अलग तरीके से होते हैं और हर स्त्री का एक जैसा नहीं होता कि ज़रूरी नहीं है कि एक स्त्री के सिर में दर्द हो रहा है, पैर में दर्द हो रहा है, चेंजेस है तो दूसरी के भी वही हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अलग-अलग महिलाओं के अलग-अलग चेंजेस होते रहते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो लक्षण दिखाई आपको देगा लड़के होने के टाइम पे, हमेशा नाभि के नीचे दर्द रहता है। हल्का हल्का दर्द नाभि के नीचे और सीधी साइड में हमेशा बना रहता है। आपको कभी-कभी ऐसा लगेगा कि जैसे कि बहुत दर्द हो रहा है, बहुत पेन आपको हो रहा है, लेकिन आप घबराएं नहीं, ये लड़का होने का एक शुभ संकेत होता है। सीधी साइड में अगर दर्द रहता है या नाभि में हल्का फुल्का दर्द रहता है, बैठते हैं या खाना खाते हैं उसके बाद दर्द रह रहा है या लेट रहे हैं, तो ये दर्द हमेशा बना रहता है। और ये दर्द जो लक्षण मैं आपको बता रही हूँ ये पाँचवें महीने के बाद अक्सर दिखाई देते हैं, उससे पहले कोई लक्षण ऐसा दिखाई नहीं देता। दूसरा जो लक्षण है हमेशा सिर में दर्द बना रहता है। दूसरा जो लक्षण है, हमेशा लड़के के टाइम पे आप कभी भी देखना, नोटिस करना, अगर आपके पहले से लड़की है और कुछ चेंजेस लग रहा है तो सिर में दर्द हमेशा बना रहता है। आप या दवाई लें या कुछ भी करें, लेकिन थोड़ी देर शांत होता है और फिर सिर में दर्द होने लग जाता है। इस प्रकार से ये दो लक्षण मैंने आपको बताए। और तीसरा जो लक्षण है, पैरों में, यानी कि जो जांघ होती हैं हमारी, पैर होते हैं, पैर से जंघा तक लेकर के इनमें हमेशा दर्द बना रहता है और भारापन इसमें रहता है। जैसे बैठते हैं तो खड़ा नहीं हुआ जाता, चलने में भारीपन लगता है, इस प्रकार से ये दर्द बना रहता है। और ये लक्षण हमेशा पाँचवें महीने के बाद ही दिखाई देते हैं, नौवें महीने तक ये रहते हैं। जब बेबी हो जाता है उसके बाद ये सब कुछ ठीक भी हो जाता है। तो ये तीन लक्षण मैंने आपको बताए हैं लड़का होने के, ये सटीक तीन लक्षण हैं। ये संकेत अगर आपको मिलते हैं, ये लक्षण आपको दिखाई देते हैं, तो आप आसानी से समझ सकते हैं कि आपके घर में पलने वाला बच्चा, पलने वाला शिशु लड़का है या लड़की। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके घर में जो पलने वाला बच्चा है वो बेटा है या बेटी है। ये वैसे तो बहुत सारे चेंजेस आते हैं, बहुत सारे लक्षण दिखाई देते हैं, लेकिन ये मेरा खुद का अनुभव भी है और जिन कई सारी लेडियों के अंदर ये चेंजेस मैंने देखा है तो उनके लड़का ही हुआ है। जितने भी चेंजेस मैंने देखा उनके सभी के लड़का हुआ है। तो मैंने सोचा मैं भी शेयर करूं इस बात को ताकि औरों को जानकारी हो, औरों को लाभ मिल सके, औरों को पता चल सके। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।